नमस्कार, आप देख रहे हैं satta vimarsh और मैं हूं किरण राय। बिहार के डीजीपी पद से VRS यानी स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति लेने के बाद एक खबरिया चैनल को दिए इंटरव्यू में Gupteshwar Pandey वो दावा कर गए जो Modi, Yogi, यहां तक कि Nitish kumar भी आज तक नहीं कर पाए। सूबे के पूर्व डीजीपी ने कहा कि बिहार की जनता मुझे बहुत प्यार करती है, इतना कि मैं जहां कहीं से चुनाव लड़ जाऊं जीत सकता हूं। उन्होंने एक और बड़ी मज़ेदार बात कही कि मेरे खिलाफ हर रोज़ अफवाह उड़ाकर मुझे विवादित बनाया जा रहा था, मेरे खिलाफ विपक्ष चुनाव आयोग से शिकायत करता और अगर चुनाव आयोग मुझे हटा देता तो मेरी कितनी बेइज्जती होती। चौंतीस साल तक बेदाग रहा, लेकिन कुछ दिनों से इस तरह का माहौल बना दिया गया था कि निर्वाचन आयोग को मुझे हटाना पड़ सकता था। मेरे खिलाफ साजिश हो रही थी, मुझे अपमानित करके हटाने का पूरा प्लान था। मैं समझ गया और मैंने VRS लेने का फैसला किया। रही बात चुनाव लड़ने की, तो किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाना या चुनाव लड़ जाना पाप है क्या? उन्होंने सवाल किया है। अगर मैं चुनाव में जाने का फैसला करता भी हूं तो इसमें अनैतिक और अवैध क्या है? Gupteshwar Pandey ने इस बात पर जोर देकर कहा कि बिहार के किसी भी विधानसभा सीट से चुनाव लड़कर मैं जीत सकता हूं, वो भी निर्दलीय। बड़ी बात है। चौदह सीटों से चुनाव लड़ने का मेरे पास ऑफर है, लेकिन अभी तक राजनीति में जाने का फैसला मैंने नहीं किया है। लेकिन satta vimarsh के खबरी लाल का कहना है कि गुप्तेश्वर पांडे भाजपा या JDU के टिकट पर बक्सर या फिर बेगूसराय विधानसभा से चुनाव मैदान में उतर सकते हैं। बक्सर उनका गृह जनपद है, जबकि बेगूसराय एक आईपीएस अधिकारी के रूप में कर्मस्थली। हालांकि उन्होंने चौदह सीटों से चुनाव लड़ने का ऑफर होने की बात की है, लेकिन किसी भी सीट से चुनाव लड़कर जीतने का दावा जिस अंदाज में किया है, ऐसा तो Modi, Yogi और Nitish ने भी आज तक नहीं किया। Nitish kumar को तो चुनाव लड़ने तक से डर लगता है। क्यों लगता है, कैसे लगता है, आप सभी जानते हैं। आपका इस बारे में क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट के ज़रिए हमें उससे रूबरू कराइए। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते और सुनते रहिए satta vimarsh.